नमस्कार मैं पंकज दुवे और आप देख रहे हैं सागर टाइमस नीजी सागर संभाग से पूरे बुंदेल खंड साइद देश विदेश की ताजा तरीन खबर है और उनके पीछे का सच पूरी सठीकता एवं निर्वता के साथ देखने के लिए इस चैनल को अधिक से अधिक लाइड शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करें आई ये देखते हैं ब्रेकिंग नीजी नमस्कार बड़ी खबर निकल कर आ रही है सागर से दरसल सागर मैं अवैद हत्यारों के जकीरे के साथ एक यूपी का गुंड़ा गरबता किया गया जिया हम आपको बता देख सागर जिले की सिहोरा चोकी पुलिस को एक बड़ी कामयावी हाथ लगी है जिसमें पुलिस ने एक आरोपी को दो देशी कटे और सत्रह जिंदा कार्टूज के साथ गरबतार किया है जबकि एक आरोपी अभी फरार बता जा रहा है माम लेके सम्मद मैं बताया गया है कि बीती राथ सिहोरा पुलिस गस्त कर रही थी और इसी दोरान सुम्रेडी मंदर के पास दो लोग मोटर साइकल लेकर खड़े हुए थे पुलिस को आता देख दोनों लोग भागने लगे काफी मसक्त के बाद पुलिस ले एक आरोपी ससांख सेकर मिस्रा को पकड़ लिया है उसके बैग की तलासी ली गई तो बैग मैं दो देसी कटे और सत्रह जिंदा कार्टूस एक गुप्ती बरामद की गई है जो आप विज दर जल मामिले दरज है गरप्तार आरोपी को आर्स एक के तहत मामला दर्ज कर ने आला पेस किया गया है बड़ी काम aíभी पुलिस को आत लगी है और बताय जा रहा है कि यूपी के कोसांबी के रहने वाजे दोनोतों हैं पुलिस से संपर्क किया गया वहां पर तो सुचना म क्या कहना है वश्ट अधिकारी के रगाता प्रवाइट थाना और शुवरा चोपी द्वारा लगातार पर देख हमारे हां इवनिंग में रोड पेट्रोलिंग की जाती है प्रॉलिंग की जाती है उसी दुरहां आज कल दिना चोविस्तों एक किसको भी में हो मेरी टीम द्वा सब्सक्राइब कोशित करने जगे तो उसके पास एक बेग को चेक किया गया तो उसमें दो देसी कंटेक बुक्ती और बारा तेह सित्रह बारा बोर्ती है और पांच जो हैं अपने तीसु पंद्रह की है टोटल पिलना सित्रह जिंदा कारपूल से और एक फेक दोसके साथ का संथी प्रजापाती है और यह यू जानकारी प्रता की जब कोशांबी जिले से और मजन पुर्थाने से तो उसके अंच आज दर्जन मामले यह इसमें धारा है 25, 27 और 25 भी आमस हैं जाए यह पात्मार के पांस को पिस